रामायन प्राचीन भारत की सबसे महान गाथाओं में से एक है जो बुराई पर अच्छाई की विजय की दास्तान को सुनाता है रामायन के हर एक पात्र का एक गहरा मतलब है आईए जानते हैं रामायन के दस सबसे शक्तिशाली युद्धाओं के बारे में मेगनाद जो की रावन का शक्तिशाली पुत्र था वो एक मात्र ऐसा युद्धा था जिसके पास तीनों देवों के अस्तर थे यानि की ब्रह्मदेव का ब्रह्मास्तर, विश्नु का वैश्वनास्तर और शेव का पुष्पत अस्तर मेगनाद ने अपने गुरु शुक्राचारे से युद्ध कला में महारत हासिल की और हर तरह के देवी अस्तरप्राप्त की मेगनाद को ब्रहमदेव ने इंद्रजीत नाम दिया था क्योंकि उसने इंद्रदेव को हरा कर स्वर्ग पर विजय प्राप्त की मेगनाद की युद्धनीती काफी अलग थी वो हर युद्ध से पहले खुद को चलावे से अद्रिश्य कर लेता था जिसकी वजह से वो युद्ध में अजय था यहां तक कि रामायन में मेगनाद ही एकलोता ऐसा युद्धा था जिसने श्री राम और लक्ष्मन को हराया था लक्ष्मन भी मेगनाद को तभी हरा पाया था जब वो अपने चलावे से बाहर आया था अतिकया अतिकया रावन का दूसरा बेटा और मेगनाद का चोटा भाई था जो कि रावन और मेगनाथ के बाद लंका का सबसे शक्तिशाली होता था एक बार अतिकया ने केलाश परवत पर भगवान शिव को क्रोधित कर दिया जिससे उन्होंने अपना त्रिशूल अतिकया पर फैक दिया लेकिन अतिकया ने बीच हवा में ही शिव जी के त्रिशूल को पकड़ कर शिव जी के सामने बड़े आदर से हाठ जोड़ कर खड़ा हो गया शिर्जी अतिकया से इतने प्रसन्द हुए कि उन्होंने अतिकया को धनुषबान और दिवे अस्तरों का गुप्त ग्यान दिया उसने अपने भाई मेगनात के साथ मिलकर अपने पिता को तीनों लोकों पर विजय करने में मदद की थी अतिकया काफी शक्तिशाली होता था लेकिन उसका अंत लक्षमण ने ब्रहम मास्तर से किया वाली वाली इंद्र भगवान का वानर पुत्र था और सारे वानरों का राजा बही कहते हैं कि वाली में सत्तर हजार हातियों की शक्ति थी और तो और वाली को ब्रहमा से वर्दा मिला था कि जो भी वाली से युद्ध करेगा वो अपनी आधी शक्ति खो देगा वाली इतना शक्तिशाली था कि उसने एक बार रावर तक को युद्ध में हरा दिया था लेकिन वाली को पराजित भी श्री राम ने ही किया वाली के उनके भाई सुग्रीव से युद्ध के दोरान श्री राम ने वाली पर बान चला कर उसका वद्ध किया था और फिर उसके बाद सुग्रीव को वानरों का राजा बना दिया था सुग्रीव सुग्रीव सूद्य देव का वानर पुत्र था श्री राम की मदद से वाली को हरा कर वो वानरों का राज़ा बना और फिर श्री राम की वानर सेना का सेना बती सुग्रीव श्री राम की सेना के सबसे शक्तिशाली उध्धाव में से एक था जिसने रावन की सेना के कई युद्धाव को हराया था जैसे कि कुम्ब, निकुम्ब, प्रगास, महोदरा और विरुपक्ष कुम्बकरण रावन का छोटा भाई कुम्बकरण एक महान युद्धा था जिसको युद्ध में इंद्रदेव के जितना शक्तिशाली कहा जाता था जामायन की युद्ध में कुम्बकरण ने सुग्रीव को हराया था और तो और वो हद्मान पर भी काफी भारी बड़े थे कुम्बकरण छह महीने सोता और छह महीने जगता था और उसका कद काफी विशाल था युद्ध के अंत में कुम्भकरन का वद श्री राम ने किया अंगत अंगत वाली का बेटा और वानरों का युवराज था अंगत ने रावन के कई शक्तिशाली उद्धाओं को पराजित किया था जैसे की नरंटका, कमपना और रावन के सेनापती महापरशब गोभी अंगत और उनकी मा नहीं सुग्रीब को श्री राम की सीता को ढूनने में मदद करने के लिए कहा था लक्ष्मन लक्ष्मन यानि की श्री राम के भाई, मित्र और उनके साथी जिन्होंने उनके 14 साल के वनवास से लेकर रामायन के युद्ध तक उनका पूरा साथ निभाया लक्ष्मन दरशल शेशनाग का अफ़तार है जिस पर विश्नुजी आराम करते हैं वो एक कुशल युद्धा थे जिन्होंने रावन की सेना के बड़े से बड़े युद्धाव को हराया था यहां तक कि रावन के पुत्र मेगनात का वद भी लक्ष्मन नहीं किया था श्री राम और हनुमान की तरह ही लक्ष्मन पर भी कई देविय उस्त्रों का कोई असर नहीं होता था हनुमान पवन पुत्र हनुमान शेवजी के अवतार है जो की अत्यन्त शक्तिशाली है वो रामायन के सबसे शक्तिशाली उधाव में से एक है और शिरी राम के सबसे बड़े भक्त भी हनुमान के लिए कुछ भी करना नामुम की नहीं है चाहे वो समुद्र फांद कर सीता जी को ढून रहा हो या फिर रावन की पूरी लंका में आग लगाना हनुमान गदा चलाने में सबसे कुशल थे ऐसा कोई भी देविय अस्तर नहीं है जो कि हनुमान जी का कुछ भी बिगार सके रामायन के युद्ध में शिरी राम को जीत दिलवाने में हनुमान जी ने एहम किरदार निभाया था और तो और उनके भाई लक्षमन की जान बचाने के लिए पूरा का पूरा संजीवनी पहाड ही उठा लाये थे वो हनुमान में रावन के कई शक्तिशाली सिनापतियों को हराया था जैसे की अगनी केतु, देवानतका, अही रावन, मही रावन और अकमपना रावन, रिशी विश्रव का सबसे बड़ा पुत्र, लंका बती रावन लंका का राजा होने के साथ साथ, तीनों लोकों का समराड भी था रावन सबसे कुशल और शक्तिशाली उद्धाव में से एक था जिसने यम देव और मृतियों को हरा दिया था रावन ने अपने भाई धन के देवता कुबेर को हरा कर उनका पुश्पक विमान ले लिया था रावन इतना शक्तिशाली था कि उसने एक बार भगवान शिव को लंका लाने के लिए पूरा का पूरा कैलाश परवत ही उठा लिया था रावन के पास एक ऐसा अमरित था जो वो अपनी नाभी में रखता था जिसकी वजह से वो अमर और अजय था कोई भी उसको युद्ध में हरा नहीं सकता था श्री राम ने युद्ध में रावन की नाभी पर ब्रह्मास्त चलाया था जिसकी वजह से रावान का अमरित सूख गया और उसका अंत हो गया राम श्री राम विश्णु जी के सात्वे अफ़तार हैं और रामायन की गाथा के नायक भी वो राजा दश्रत के पुत्र थे जिनको रिशी विश्वा मित्र ने युद्ध कला की शिक्षा दी और कई देविय शस्त्रों का ज्यान भी दिया श्री राम का धनुष यानि की शारंग धनुष सबसे शक्तिशाली धनुष था जामायन युद्ध में श्री राम ने राक्षश भायों, खारा और दुसान सहिद उनकी 14,000 राक्षशों की सिना को एक घंटे में हरा दिया था जामायन की युद्ध का अल्थ श्री राम ने जावन को ब्रहमास्त्र से मार कर किया था अगर आपको ये वीडियो अच्छा था